हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो Ukpsc का एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है दोस्तों, जिसके द्वारा Ukpsc के द्वारा उत्तराखंड के विभिन्न विभागों में सहायक अभियंता यानी कि असिस्टेंट इंजीनियर एई की पोस्ट का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। तो बहुत सारे मित्र हमारे काफ़ी लंबे समय से दोस्तों एई भर्ती के लिए टेक्निकल स्ट्रीम से जो भी हैं एई भर्ती की तैयारी कर रहे थे, तो उनके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है कि Ukpsc के द्वारा एई यानी कि असिस्टेंट इंजीनियर के एक सौ चौवन रिक्त पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हो गया है। अगर आपने सिविल से बीटेक किया हुआ है या कोई भी स्नातक उपाधि धारण की हुई हो टेक्निकल में, या फिर आपने दोस्तों इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल से किया हो, एग्रीकल्चर से किया हो, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए किया हो, सभी के लिए डिफरेंट विभाग में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की पोस्ट है जिनके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। तो Ukpsc Latest Notification दोस्तों है, आप देख सकते हैं उत्तराखंड सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2021 का ये नोटिफिकेशन है। आज ही 1 सितंबर 2021 को यूके ट्रिपल एस सी ने जारी किया है और ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि आपकी 21 सितंबर 2021 जारी की गई है। परीक्षा जमा करने की अंतिम तिथि भी 21 सितंबर को ही लागू है। तो जो भी लोग इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है, जिन्होंने बीटेक किया हुआ है या फिर टेक्निकल में दोस्तों ग्रेजुएशन किया हुआ है टेक्निकल के स्ट्रीम से, तो उन लोगों के लिए ये वैकेंसी हमारी स्पेशली है। नॉर्मल ग्रेजुएशन बेस्ड वालों के लिए ये वैकेंसी हमारी नहीं है। तो इस वीडियो में हम पूरी भर्ती के बारे में दोस्तों बात करेंगे। तो यहाँ पर कुछ अति महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए हैं दोस्तों कि कैसे कैसे आपका हॉरिजॉन्टल आरक्षण लागू होगा, जो भी आपके डॉक्यूमेंट है वह इक्कीस तारीख से पहले बने हुए होने चाहिए, उसके बाद का कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं चलेगा और अपीयरिंग वाले नहीं चलेंगे। अगर आप लोगों का फाइनल रिजल्ट आ गया है तभी आप लोग इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। बाकी अगर आप फर्जी प्रमाण पत्र जमा करते हैं या गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं तो आपको पाँच साल के लिए बैन भी किया जा सकता है। फीस आपको नेट बैंकिंग के माध्यम से जमा करनी है। लिखित परीक्षा आपकी ऑब्जेक्टिव टाइप की होगी। उसके बाद में आपका दोस्तों इसमें इंटरव्यू भी होना है, ठीक है। तो सारी जानकारी यहाँ पे लिखी गई है कि किस किस विभाग में कितने कितने पद हैं। लगभग लगभग दोस्तों छह विभागों में आपके यहाँ पे पदों का सृजन किया गया है। और प्रश्नगत परीक्षा हेतु विज्ञापन के परिशिष्ट वन में उल्लेखित नगरों के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन करवाया जाएगा। ये चीजें हम बाद में बात करेंगे। फिलहाल तो दोस्तों रिक्तियों के विवरण के बारे में बात कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कुल पद है दोस्तों एक सौ चौवन, जिसमें विभिन्न ये है विभागों का नाम और विभागों के आगे लिखा गया है दोस्तों उनमें क्या क्या स्ट्रीम से क्वालिफिकेशन मांगी गई है। टोटल 84 पोस्ट यहाँ पे दोस्तों। ग्रामीण निर्माण विभाग, सिंचाई विभाग, लघु सिंचाई विभाग, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग, ऊर्जा विभाग और लोक निर्माण विभाग। अब देखिए ग्रामीण निर्माण विभाग में दोस्तों सहायक अभियंता सिविल, सहायक अभियंता यानी कि दोस्तों एई, जिन्होंने दोस्तों बीटेक किया हुआ है किससे, सिविल इंजीनियरिंग से, वो लोग ये फॉर्म भर सकते हैं। सहायक अभियंता विद्युत एवं यांत्रिकी में जिन लोगों ने इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से बीटेक किया हुआ है वो लोग ये फॉर्म भर सकते हैं। बाकी पोस्टों की संख्या आप लोगों के सामने आप लोगों को दिख रही है। ऐसे सिंचाई विभाग में भी दोस्तों सिविल और मैकेनिकल की पोस्टें, इलेक्ट्रिकल की पोस्टें नहीं है।
इसके लिए भी आपको बीटेक किया होना चाहिए। लघु सिंचाई विभाग में भी वही दोस्तों, देखिए कृषि अभियंत्रण जिन लोगों ने भी एग्रीकल्चर से दोस्तों बीटेक किया हुआ है उनके लिए है, और साथ में जिन्होंने सिविल से बीटेक किया हुआ है उनके लिए, ठीक है। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग में इसमें भी सिविल की पोस्ट है दोस्तों, नौ पोस्ट है। ऊर्जा विभाग में दोस्तों सहायक विद्युत निरीक्षक की पोस्ट है एक, और लोक निर्माण विभाग में सहायक अभियंता यानी कि यही की ही पोस्ट है। टोटल आपका 84 पोस्ट है हॉरिजेंट वर्टिकल रिजर्वेशन के तहत। और अगला है दोस्तों हमारा हॉरिजेंटल यानी कि क्षैतिज आरक्षण के अनुसार जो आपकी रिक्तियों की संख्या है उसमें भी आप देख सकते हैं सहायक अभियंता unreserved S C S T OBC EWS total चौबीस सीटें यहाँ पे है। सहायक अभियंता विद्युत यांत्रिकी टोटल सीटों की संख्या दोस्तों आप लोग देख सकते हैं लगभग लगभग छह विभागों में सीटों का विज्ञापन जारी किया गया है, ठीक है। तो टोटल बयालीस यहाँ पे है, कुल मिला के आपकी एक सौ चौवन पोस्टें हो जाती हैं। आगे देखिए रिक्तियों की संख्या बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है। अब देखिए दोस्तों आपका पद का स्वरूप है राजपत्रित व स्थायी, और ग्रेड पे आपका दोस्तों लेवल टेन का छप्पन हजार एक सौ से लेकर के सत्रह हजार एक लाख सत्तर हजार पाँच सौ के बीच का, ठीक है। और अब आपकी शैक्षिक अर्हताओं के बारे में बात करते हैं, एक सौ चौवन पोस्टें हो गई दोस्तों। अब कौन-कौन लोग इन फॉर्मों के लिए अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं। देखिए ग्रामीण निर्माण विभाग में जो सिविल की पोस्ट हैं इसके लिए दोस्तों आपसे सिविल इंजीनियरिंग से आपके पास में क्या ग्रेजुएशन होना चाहिए, यानी कि अगर आपने बीटेक किया हुआ है सिविल से तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। दीवानी अर्हताएं आपके पास हैं तो सही है, नहीं भी है तो भी चल जाएगा, लेकिन अनिवार्य शैक्षिक अर्हता आपके पास में दोस्तों होनी चाहिए। अगर आपके पास में सिविल से बीटेक नहीं है तो आपके पास में किसी भी सिविल अभियंत्रण में इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स का भाग क और ख उत्तीर्ण किया हुआ होना चाहिए। अगला दोस्तों सहायक अभियंता विद्युत एवं यांत्रिकी, इसके लिए किसी भी संस्था से आपने बीटेक किया हुआ होना चाहिए दोस्तों। इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल बीटेक वाले जो लोग हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। सहायक अभियंता सिविल में फिर से वही है दोस्तों, अगर आपने बीटेक किया है सिविल से तो आप सिंचाई विभाग में भर सकते हैं। यांत्रिक के लिए वही है कि अगर आपको मैकेनिकल से आपने बीटेक किया हुआ होना चाहिए। लघु सिंचाई विभाग में जो कृषि नियंत्रण है दोस्तों, इसके लिए आपको कृषि यानी कि एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में बीटेक किया हुआ होना चाहिए और सिविल अभियंत्रण में वही सिविल से आपको बीटेक किया हुआ होना चाहिए। अगला भी दोस्तों पेयजल स्वच्छता में वही क्वालिफिकेशन है, सिविल से बीटेक किया हुआ होना चाहिए आपको, ठीक है। ऊर्जा विभाग में इसके लिए आपको दोस्तों इलेक्ट्रिकल से क्या किया होना चाहिए, बीटेक किया हुआ होना चाहिए, ठीक है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से आपने ऊर्जा विभाग की अगर आपको सहायक विद्युत निरीक्षक वाली पोस्ट बननी है तो इलेक्ट्रिकल से आपको बीटेक की स्नातक आपके पास में होनी चाहिए। लोक निर्माण विभाग में सिविल से ही आपके पास में बीटेक होना चाहिए। तो ये थी क्वालिफिकेशन टोटली दोस्तों civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering और एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के तहत ये पोस्टें आई हुई हैं। और सबसे ज़्यादा जो इसमें पोस्ट है दोस्तों वो है सिविल इंजीनियरिंग की, ठीक है। अब बात करते हैं चयन की प्रक्रिया के बारे में। भर्ती हेतु विज्ञापित रिक्तियों के सापेक्ष अर्ह अभ्यर्थियों की लिखित प्रवृत्ति या लिखित प्रकृति वस्तुनिष्ठ प्रकार परीक्षा आयोजित की जाएगी एवं लिखित प्रकृति वस्तुनिष्ठ प्रकार परीक्षा के आधार पर साक्षात्कार हेतु सफल घोषित अभ्यर्थियों को साक्षात्कार परीक्षा आहूत की जाएगी। अभ्यर्थियों की प्रवीणता लिखित प्रकृति परीक्षा और साक्षात्कार में प्राप्त किए गए कुल अंकों के योग से निर्मित की जाएगी। चयन कैसे होगा दोस्तों, देखिए सबसे पहले आपके इसमें शिफ्ट वन में एक पेपर होता है जो कि 300 नंबर का होता है। 300 नंबर में से 100 नंबर की हिंदी आती है, 100 नंबर की अंग्रेजी आती है और 100 नंबर का जीएस वाला पोर्शन आता है आई थिंक, ठीक है। अभी हम बाद में बात कर लेंगे। दूसरा जो आपका पेपर होगा दोस्तों वो आपके ब्रांच वाइज उसमें आपके पेपर होते हैं। और तीसरा जो आपका होता है दोस्तों वो होता है आपका इंटरव्यू। अभी हम उसके बारे में बात करेंगे। आयु सीमा दोस्तों देखिए दोस्तों 21 से लेकर बयालीस वर्ष निर्धारित की गई है और एक वर्ष की आपको छूट भी दी गई है। अगर आपका एक जुलाई 2021 को आपने इक्कीस वर्ष पूरे कर लिए हैं तभी आप लोग ये फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी किसको कितनी छूट दी गई है, आरक्षण के क्या प्रावधान है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं दोस्तों नोटिफिकेशन में, ठीक है। चरित्र प्रमाण पत्र कैसा होना चाहिए, अप्लाई कैसे करना, सबसे पहले आपको Ukpsc के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद में आपको वहाँ पे मेन्यू बार पर अप्लाई नाउ के लिंक पर क्लिक करना है और इंस्ट्रक्शन पर जाके लिंक पे क्लिक करके आप वहां से अपना फॉर्म को डायरेक्टली सबमिट कर सकते हैं। पहले आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद में आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड मिलेगा और उसी ईमेल आईडी और पासवर्ड से आपको अपना फॉर्म फिर भरना है। आप देखिए फीस के बारे में बात करते हैं, अगर आप जनरल हैं, अगर आप ईडब्ल्यूएस हैं या अगर आप ओबीसी हैं तो आपको दोस्तों दो सौ छिहत्तर रुपये पे करना पड़ेगा। और अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपको एक सौ छब्बीस रुपये पे करना पड़ेगा। और अगर आप दिव्यांग हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ छब्बीस रुपये पे करना पड़ेगा। अनाथ बच्चों को किसी भी प्रकार की फीस पे करने की इजाजत नहीं है। बाकी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं। हाई स्कूल प्रमाण पत्र या अंगूठे का निशान कैसा होना चाहिए, क्या क्या होना चाहिए, सारे दिशा निर्देश यहाँ पे दिए गए हैं आपके सर्टिफिकेट के संदर्भ में भी। एग्जाम सेंटर दोस्तों ये है, आप इन एग्जाम सेंटर में से कहीं पर भी अपना सेंटर फिलअप कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका जो एग्जाम होना है, ये एग्जाम दोस्तों आपका टोटल होना है ग्यारह सौ बीस अंकों का, ग्यारह सौ बीस नंबर का आपका दोस्तों ये एग्जाम रहेगा, ठीक है। आप देखिए बात करते हैं इसमें क्या क्या होने वाला है आपका। पहले होगा सामान्य योग्यता परीक्षण, ठीक है, सामान्य हिंदी के सौ प्रश्न होंगे, सामान्य अंग्रेजी के सौ प्रश्न होंगे और सामान्य अध्ययन के भी सौ प्रश्न होंगे। टोटल टोटल आपको दो घंटे, दो घंटे, दो घंटे, छह घंटे का समय आपको यहाँ पे मिलता है। उसके बाद में आपका होता है अभियंत्रण विषय का एग्जाम। इसमें देखिए सिविल इंजीनियरिंग एक सौ अस्सी प्रश्नों की संख्या होगी, तीन सौ साठ नंबर का होगा। मैकेनिकल के लिए भी एक सौ अस्सी प्रश्नों की संख्या होगी, तीन सौ साठ नंबर का होगा। इलेक्ट्रिकल के भी एक सौ अस्सी नंबर की संख्या होगी, तीन सौ साठ नंबर का होगा। और एग्रीकल्चर के लिए भी एक सौ अस्सी और तीन सौ साठ नंबर का यहाँ पे होगा, ठीक है। और अगला आपका क्या है, साक्षात्कार इंटरव्यू दोस्तों आपका सौ नंबर का आपका इंटरव्यू रहने वाला है। तो ये है टोटल आपके दोस्तों क्राइटेरिया। सौ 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 नंबर के तीन पेपर आपके होंगे, तीनों क्वालिफाई करने पड़ेंगे आपको, ये अच्छे नंबर भी लाने पड़ेंगे अगर फाइनल मेरिट में जगह बनानी है। फिर आपके इंजीनियरिंग विषय का पेपर होगा, अगर आप सिविल वाले हैं तो आपका सिविल का पेपर होगा, अगर इलेक्ट्रिकल वाले हैं तो इलेक्ट्रिकल का पेपर होगा, अगर आप मैकेनिकल वाले हैं तो आपका मैकेनिकल का पेपर होगा, ठीक है। साक्षात्कार कुल सौ अंकों का होगा। लिखित परीक्षा टोटल एक हज़ार बीस अंकों की आपकी होती है और साक्षात्कार आपका सौ अंकों का होता है, तो ग्यारह सौ बीस अंकों की आपकी टोटल ये फिर परीक्षा हो जाती है, ठीक है। बाकी चीज़ें आप लोग दोस्तों इसमें से पढ़ लीजिएगा, क्या क्या चीज़ें लिखेगी, सामान्य हिंदी में क्या आएगा, सामान्य अंग्रेजी में क्या आएगा, सामान्य अध्ययन में क्या आएगा, साक्षात्कार के बारे में भी यहाँ पे चीज़ें लिखी हुई है, तो ये चीज़ आप पढ़ लीजिएगा। बाकी इसके आगे दोस्तों आपका सिलेबस दिया गया है। तो जिन भी दोस्तों ने दोस्तों बीटेक किया हुआ है इलेक्ट्रिकल से, मैकेनिकल से, एग्रीकल्चर से, तो वो लोग इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोगों के लिए एक अच्छा मौका है दोस्तों, एक सौ चौवन पोस्ट है, पीसीएस के बराबर ही आपका ग्रेड पे है, थोड़ा सा पावर टेक्निकल स्ट्रीम में ज़्यादा रहती है, लेकिन जॉब बहुत अच्छी है और मेहनत भी दोस्तों निश्चित ही करनी पड़ेगी क्योंकि सिलेबस भी काफ़ी वाइड है। ग्यारह सौ बीस नंबर का आपका एग्जाम पेपर टोटल मिला के होना है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, आपके कोई भी कंफ्यूजन होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। So thank you friends, thanks for watching video, see you next time. अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।